जो संवैधानिक दायरे में नहीं है वो कानून नहीं हो सकता है, वो अध्यादेश हो सकते हैं। अमित शाह तो माहिर है हथकंडों में, ये डकैती करने वाले यही तो है।
मेरे साथ Medha Patkar जी हैं, इनसे बात करते हैं।
खिलाफ है कि नहीं पूछना जरूरी है।
वो आज आंदोलन में आई हैं, गाजीपुर बॉर्डर पर आई हैं। मैडम, आज आप लोग यहाँ पर आए हैं, इस धरने को किस तरीके से देखते हैं और केंद्र सरकार आखिर किस बात की जिद पर अड़ी हुई है?
उनकी जिद वही है कि जिनको उन्होंने हर बार बख्शा और जिनके चंदे से ये चुनाव लड़कर जीते, उनको वो हराएंगे क्या? उनकी हार ही नहीं, उनके हाथ से संसाधन खींचेंगे क्या? तो उनके साथ उन्होंने अनुबंध कर चुके हैं। और इसके लिए ये ज़रूरी है समझना कि उनको <laughs> नमस्कार, उनको आसान नहीं है ये कानून वापस लेना। तो फिर जीवटता के साथ जो आंदोलन चलेगा वही सरकार को झुकाएगा। और ये जीवटता इन किसान मजदूरों में ही है। हमने हर बार देखी, हमारा 35 साल हो गए नर्मदा आंदोलन चलाते हुए, तो इतनी जीवटता पकड़ के रखते हैं वही किसान मजदूर होते हैं। ये मूर्ख है जो कह रहे हैं कि ये चीनी और खालिस्तानी नहीं पाकिस्तानी है, वो इतने दिन यहाँ बैठ सकते हैं क्या? लाइए ना चीनी खालिस्तानी पाकिस्तानियों को और बिठाइए यहाँ और देखें कि इस प्रकार की टॉयलेट्स और इस प्रकार का लंगर वो खाने का तैयार है क्या, और ठंड में सोने को तैयार है क्या? तो मुझे लगता है कि अब देश जान चुका है और इसीलिए अब वो हिल चुके हैं और इसीलिए वो नए नए हथकंडे अपना रहे हैं। अमित शाह तो माहिर है हथकंडों में, तो वो क्या उनके हाथ में अंडी नहीं लगी है, लेकिन वो दूसरों को पहनाने में माहिर है। उन्होंने बहुत सारे जन आंदोलनों के साथ ये खेल खेला है, कभी भीमा कोरेगांव के नाम पर, कभी किसी नाम पर। तो हमारे ऊपर भी FIR जो है वो फेक इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट है, वो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट नहीं है और वो पुलिस के स्तर की किसी के भी नाम से किया जाता है। ये घटनास्थल वो बताते हैं जहाँ हिंसा हमने की, हमने हत्या की साजिश की और हम तो गए शाहजहानपुर बॉर्डर पर। <laughs> तो ये सब जो झूठ है, हत्या की साजिश नहीं, डकैती नहीं, ये डकैती करने वाले यही तो है।
मैडम, आपने अमित शाह जी का नाम लिया। बंगाल में जब चुनाव है उसको लेकर ये काफ़ी पूरी पार्टी लगी हुई है, ठीक है। बजट में भी देखा गया है कि बंगाल के लिए बजट में काफ़ी कुछ दिया गया है, तो ये बजट जो था वो किस तरीके का था? चुनावी बजट था क्या?
देखिए, बजट से ये साबित होता है कि बजट से किसान को नहीं मिलेगा। आजकल क्या है, बजट के कोई परवाह और स्थान भी नहीं है। देखिए, दो बजटों के बीच अगर 68,000 करोड़ रुपए नीरव मोदी और विजय मल्या जैसे अपराधी कैपिटलिस्ट पूंजीवादी को दिए जाते हैं, तो बजट का मतलब ही क्या है? और बजट में अभी भी खेती पर जो पिछले साल 1,30,000 करोड़ से ज़्यादा था खेती का बजट, वो इन्होंने कम कर दिया 10-15 हजार करोड़ लाख करोड़ से, 15,000 लाख करोड़ से। तो ये जो है, और किसानों को जो देने के बाद ये बहुत बड़ा आंकड़ा दिखता है, 16.5 लाख करोड़, लेकिन वो सब कर्जदार ज़्यादा बनाने की साजिश है। एमएसपी का फिर से बजट में आश्वासन ही कहा जाएगा और झूठ बोल रहे हैं कि हम तो एमएसपी दे ही रहे हैं। अभी जो एमएसपी दे रहे हैं उसका 1.5 गुना देने की बात कर रहे हैं, लेकिन वो किसका 1.5 गुना? लागत ही गलत आंक रहे हैं, परिवारजनों के श्रम का मूल्य नहीं लगा रहे हैं, तो वो स्वामीनाथन आयोग के आधार पर नहीं है। हमने गेहूं का जो निकाला तो कम से कम 3,500 रुपये प्रति क्विंटल मिलना चाहिए, जो आज 1935 है, और उसका 1.5 गुना करेंगे तो भी 2900 से ज़्यादा नहीं जाएगा। तो फिर हम कैसे मंजूर करेंगे भाई कि ये स्वामीनाथन आयोग की दिशा में जा रहे हैं। और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जो अभी शपथ पत्र दिया इस केस में, जो एक लॉ स्टूडेंट ने डाली हुई दिल्ली बॉर्डर खोलने के लिए केस थी, उसमें उन्होंने जो एफिडेविट डाला है उसमें कहा है कि स्वामीनाथन आयोग का तो हमने पालन कर ही दिया है। अब इतना झूठ अगर एपेक्स कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के सामने बोलते हैं तो अच्छा है कि जन संसद में ही अब निर्णय हो जाए और जनता करे, केवल जनप्रतिनिधि 543 न करे निर्णय। बजट से तो साबित है कि ये सार्वजनिक संपत्ति बेचने जा रहे हैं। इन्होंने LIC में FDI का परसेंटेज बढ़ा दिया और बोल रहे हैं कि 70% से ज़्यादा पूंजी निवेश निजी होगा और वो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होगा तो भी कंट्रोल हमारा रहेगा। कौन बच्चा भी इस पर विश्वास करेगा? दूसरा, उन्होंने फिर से BPCL और कॉन्कॉर को बेचने की बात की। अब ये कॉन्कॉर मतलब रेलवे की एक कंपनी जो कंटेनमेंट बनाती है, कंटेनर्स बनाती है जो बड़ी बड़ी, तो उसको कितना मुनाफा मिलता है, जिससे सार्वजनिक तिजोरी भरती है, जिससे शिक्षा के केंद्र और स्वास्थ्य केंद्र सरकार चला सकती है। आज स्वास्थ्य केंद्रों को बढ़ाने के बाद से कोई विश्वास नहीं करता है, क्योंकि वो स्वास्थ्य केंद्र भंगार पड़े हैं। अभी कोरोना के लिए जिन्होंने 8-10 महीने निस्वार्थ रूप से हिम्मत से काम किया, उनको ये नहीं रख रहे हैं, उनको लात मार के भगा दे रहे हैं। हमारे क्षेत्र में देखिए, मैं नंदुरबार जिला महाराष्ट्र देखिए, बड़वानी जिला मध्य प्रदेश देखिए, धार जिला मध्य प्रदेश देखिए, खरगोन देखिए, गांव-गांव में पद रिक्त पड़े हुए हैं और भंगार हो गए हैं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भी। लेकिन इनको उसकी नहीं है। इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर पर जोर दिया है, लाखों करोड़ों रुपए dedicated freight corridor, dedicated to whom? Not dedicated to the common people of India, dedicated to the corporates of India. जो इंडियन मल्टीनेशनल्स भी हैं, इनकी कमाई कितनी है? गौतम अडानी की रोज की कमाई 384 करोड़ है 2020 की, ये आंकड़े अब जाहिर हुए हैं। और मुकेश अंबानी की रोज की कमाई 1045 करोड़। जिंदाबाद।
मैडम, चैनल के माध्यम से मोदी जी और योगी जी या केंद्र सरकार के लिए क्या संदेश देना चाह रहे हैं?
संदेश क्या देंगे? <laughs> केंद्र सरकार जरा जनवादी हो जाए तो संदेश सुनेंगे, नहीं तो संदेश तो सुनने वाले नहीं है।
हमारे
वो तो आदेश देना जानते हैं। ये कानून तो कानून है ही नहीं, मेरा तो मानना ही है। जो संवैधानिक दायरे में नहीं है वो कानून नहीं हो सकता है, वो अध्यादेश हो सकते हैं और संसद को पूछे बिना, जनता को पूछे बिना थोपे जा सकते हैं, पारित नहीं हुए हैं ये।
बिल्कुल कृषि कानून बिल पर बेबाकी से अपनी बात रखने के लिए हमारे साथ मेधा पाटकर जी थी। उन्होंने खुलकर बात करी है। उन्होंने कहा है कि ये जो कानून 3 कृषि कानून बिल हैं ये वाकई में थोपे गए हैं, इनको पारित नहीं कराया गया है। Anshuman Yadav, news world India, Ghazipur, Delhi.